हाय, जब हम रिवीजन शुरू कर रहे हैं तो क्या हमें छोटे चैप्टर्स को रिवाइज करना चाहिए जिससे कि नंबर ऑफ चैप्टर्स कम वक्त में ज़्यादा हो जाए और हमारा कॉन्फिडेंस इंप्रूव हो, या फिर हमें हैवी वेटेज वाले चैप्टर्स से पिकअप करना चाहिए, वहाँ से उठाना चाहिए? uh, इसका जवाब इस वीडियो में मिलेगा। टुगेदर विद that, बच्चे अक्सर इस बात को लेकर के कंफ्यूज होते हैं कि हमें कितने previous year questions, RTPs, MTPs करने हैं, और तो और एंड ऑफ चैप्टर क्वेश्चंस ही इतने ज़्यादा हैं, उसमें हम इतने कम वक्त में RTPs, MTPs और तो और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कैसे एडजस्ट करें कि हम सब कुछ कर पाएँ, और करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, उन सब का सोल्यूशन इस वीडियो में है। सो आइए शुरू करते हैं फटाफट से। नंबर वन, किस तरीके से रिवीजन स्टार्ट करें, कहाँ से स्टार्ट करें, आगे से करें, पीछे से करें, किस ऑर्डर में स्टार्ट करें। तो यहाँ पे देखो दो तरीके के बच्चे होते हैं। एक बच्चे जो बहुत जल्दी डर जाते हैं, ओह इतना कंप्लीट नहीं हुआ, ये कंप्लीट नहीं हुआ, वो कंप्लीट नहीं हुआ, इतना बचा हुआ है। तो मैं कहूँगी यार कि ऐसा करो, हर सब्जेक्ट में वो चैप्टर्स पिकअप करो जो फटाफट से रिवाइज हो सके। ऐसा क्यों होता है ना कि आप जब नंबर ऑफ चैप्टर्स टिक जल्दी जल्दी करोगे रिविजन में, राइट, तो वहाँ पर कॉन्फिडेंस गेन होगा, लगेगा हाँ भाई कुछ तो हुआ है complete. Another set of students जो ऐसे नहीं हैं, जिन्होंने पढ़ाई ढंग से कर रखी है, वो अपने दिमाग को कंट्रोल कर पाते हैं। ऑफ कोर्स ये बेस्ट होता है कि आप हेवी चैप्टर्स को कंप्लीट करें, हेवी चैप्टर्स को कंप्लीट करें, क्योंकि इसका एक रीज़न ये है कि जब हेवी चैप्टर्स कंप्लीट हो जाते हैं, this means heavy number of marks हमारे झोली में आ गए और हम जो है फिर ईजिली चीज़ों को कर पाएंगे, राइट। वो बच्चे, देखो मैंने ये क्यों नहीं कहा, जो बच्चे थोड़े से दिमाग से कम कमज़ोर नहीं कहेंगे, मतलब जिनको फियर बहुत जल्दी लगता है, उनके साथ एक प्रॉब्लम ये है कि जब वो let's suppose Indian contract act start करेंगे या फिर कंपनी या फिर पार्टनरशिप स्टार्ट करेंगे, हताश हो जाएंगे भाई। वैसे डर जो है उनको उनके दिमाग पे सर पे छाया रहता है। वो जब हैवी चैप्टर्स को पिकअप करेंगे तो उनको लगेगा यार पूरा टाइम तो इसमें ही जा रहा है, तो वो परेशान हो जाएंगे, सब कुछ छोड़ देंगे। तो इस तरीके को अपनाना और बताना कि तुम किस तरीके से स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। तो ये दो बातें हो गई। आइए चलते हैं next part of the video पे कि मैम वैसे इंडियन कॉन इतने सारे हमारे पास you know chapters हैं, इतने सारे क्वेश्चंस हैं, उसमें हम कितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वगैरह करें, करने भी चाहिए कि नहीं। तो नंबर वन, करने तो ज़रूर ज़रूर चाहिए भैया, हूबहू क्वेश्चंस, कॉपी क्वेश्चंस आ जाते हैं, copied with the same numbers, और if not copied तो उसी पैटर्न पे आते हैं। तो इतनी पढ़ाई कर चुके हो, इतने महीनों से पढ़ाई कर चुके हो, तो क्या ऐसे पैटर्न्स को नहीं देखोगे जो कि सिमिलरली एग्जाम में पूछे जाते हैं? वो तो सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी। अरे भैया पाँच परसेंट सिलेबस कम करके जाओ, लेकिन ये सारे RTP MTP past year question ज़रूर करके जाने हैं। कहा तो कि सिमिलर क्वेश्चंस आ जाएंगे, इतना इतनी खुशी होती है ना कि हमने same to same question solve किया हुआ है। तो देखिए आइए आपको एक हैक बताती हूँ कि कैसे मैं करती थी। मैंने एक चैप्टर, अब आपको पता है आपका number one part of the video से ये श्योर हो गया कि आपको कौन से चैप्टर से रिवीजन पिकअप करना है। और प्लीज़ इसको एक शेड्यूल बना करके रख लो, ये नहीं कि कुछ पता ही नहीं है, ओवर प्लानिंग भी मत करो, अंडर प्लानिंग भी मत करो। ये नहीं कि कुछ ज़्यादा ही ओवर प्लानिंग कर लिए। कुछ बच्चे इतनी ओवर प्लानिंग करते थे हर टारगेट में लिखते हैं कि इस घंटे इतना इतना करना है, I don't think it works. और अंडर प्लानिंग भी मत करो कि आज इस चीज़ का रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं, कल का पता नहीं कि कल क्या करेंगे, या फिर रोज चेंज कर रहे हैं। तो part one of the video में आप किस तरीके का आपका मेंटल स्ट्रेंथ है उस हिसाब से श्योरिटी डिसाइड कर लो कि कौन सा पहले कौन सा बात करना है, what is the order of revising the chapters of each सब्जेक्ट, उसको फिर चेंज मत करो। स्टूपिडिटी होती है रोज रोज चेंज करना। अब आते हैं यहाँ पे, देखो जब मेरा ऑर्डर पिकअप हो गया, फॉर एग्जांपल मैंने पिकअप किया कि मुझे सोगा कंप्लीट करना है, या फिर अकाउंट्स में लेट्स सपोज मेरा आया कि डेप्रिसिएशन मेरे को कंप्लीट करना है, मैं क्या करूँगी, मैं हर बार अपने सीए फाइनल की बात बता रही हूँ, I use to have a writing pad, छोटा सा पॉकेट पैड हो गया जिसको कहीं भी जा रहे हैं इधर उधर तो पॉकेट में रखा हुआ है, राइटिंग पैड हो गया फोल्डेबल सा, उसमें मैंने क्या लिखा, मैंने डेप्रिसिएशन स्टार्ट किया, डेप्रिसिएशन में मैंने जो भी रिवाइज किया उसके बिल्कुल शॉर्ट notes बनाए। एक तो वो शॉर्ट notes जो मैं आपको क्लास में देती हूँ, और एक दूसरा जो एकदम एग्जाम टाइम का शॉर्ट नोट है, बिल्कुल कंसाइज, जितना श्रिंक कर सकते हो कर लो। उसमें मैंने इंपॉर्टेंट बातें लिखी कि डेप्रिसिएशन में ये बातें हैं, इफ नॉट एटलीस्ट जो क्वेश्चंस कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल तुम डेप्रिसिएशन में दस इलस्ट्रेशंस कर रहे हो और छः क्वेश्चंस कर रहे हो प्रैक्टिकल, तो तुमने वो लिखा और उसके इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स लिखे। अब कल को तुम्हें अगर शॉर्टेज ऑफ टाइम के वजह से नहीं मिलता है टाइम उस क्वेश्चन को दोबारा रिविजिट करने का, दोबारा सॉल्व करने का, तो एटलीस्ट उस एडजस्टमेंट को जब तुम वन थ्री फाइव सेवन पे देखोगे तो तुम्हारे दिमाग में वो छप जाएगा। ठीक है, ये बात हो गई। अब बात करते हैं कि डेप्रिसिएशन के जब एंड ऑफ चैप्टर क्वेश्चंस हो गए, भाई साहब उठा लो प्रीवियस ईयर जितना भी चीज़ें कर रहे हो। मेरे पास आइडियली फाइव अटेम्प्ट्स की आरटीपीज प्रिंटेड आउट होती थी मेरे सामने, मेरे पास mock test, if not all the attempts, at least इस अटेम्प्ट के जो दो सीरीज है मॉक टेस्ट की वो अवेलेबल होती थी, और प्रीवियस ईयर की मेरे पास पाँच से सात अटेम्प्ट के क्वेश्चन पेपर सजेस्टेड होते थे। अभी इतना सारी चीज़ें हैं, कुल मिलाकर के ये बारह से तेरह, बारह से पंद्रह चीज़ें हो गई हैं। अब भाई इसमें लगता है टाइम, और इसमें आपको खुद को टारगेट देना पड़ेगा कि भाई सुन, मेरे को इसे एक दिन में कंप्लीट करना है। डेप्रिसिएशन इसके अलावा कहीं से आ ही नहीं सकता। And let me tell you, when you do all the chapter questions and together with that you combine it with the mock test questions which are bit different, generally the RTP questions which are bit different, और तुमने उसको सॉल्व करने के बाद अपने उस छोटे से नोटपैड में लिख दिया कि भाई छः क्वेश्चंस एंड ऑफ चैप्टर के, इसमें मुझे ये नहीं आया या फिर ये ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम में देखने से पहले। उसके बाद MTP, इसमें ये क्वेश्चन आया डेप्रिसिएशन का, इसमें कुछ सेम था तो इग्नोर इट, सेम नहीं था तो लिख लो। RTP इस अटेम्प्ट का, उसमें डेप्रिसिएशन का ये क्वेश्चन आया, भाई लिखो इस चीज को। बच्चे एक गलती ये करते हैं, और इस बात को मैं बार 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 बताऊंगी कि भाई अगर तुम पच्चीस तीस पचास क्वेश्चन कर रहे हो, तुम उसको एक हफ्ते बाद भूलने वाले हो। वर्सेस तुमने क्या किया, छोटू से इन्नू से नोट पैड में, राइटिंग पैड में तुमने एक साथ इकट्ठा कर लिया कि भाई आज है इतनी तारीख, इस दिन मैंने डेप्रिसिएशन के इतने सवाल कर डाले, चालीस सवाल कर डाले, और उस चालीस में से मेरे को बीस कुछ अलग लगे, और उस बीस की एडजस्टमेंट ये लिखी है, चाहे वो RTP की हो, MTP की हो, जो भी हो, उसको मेंशन कर देना। RTP का ये वाला अटेम्प्ट, इसका ये क्वेश्चन डेप्रिसिएशन का कुछ हटके था, समझ रहे हो। तो जो लास्ट मंथ आएगा आपका, I think this is the best ever thing to concise things in just one place, at just one place. This includes not only your depreciation का revision but the end of chapter questions, all the RTPs, MTPs etcetera, right. इसका फायदा बार बार बता चुकी हूँ, तुम्हें वक्त नहीं मिलेगा आगे आने वाले वक्त में वापस से सारे एनटीपीज पिकअप करने का, वो तुमने एक जगह उसकी समरी लिख दी है, वो जो सिर्फ तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है। बात समझ में आ रही है?
समराइज करती हूँ यार, रिविजन के लिए कौन सा मेथड अपनाना है, छोटे चैप्टर्स या फिर बड़े चैप्टर्स, आपने वो समझ लिया। MTP RTP कितने कितने करने हैं वो आपने समझ लिया। कैसे करना है, चैप्टर वाइज करना है। आज मैंने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट स्टार्ट किया। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के हम सारे के सारे MTP RTP जो भी हैं, जो हमने लिस्ट तैयार कर रखी है उसको उड़ा डालेंगे। प्लीज़ इसका याद रखिएगा, इसका ध्यान रखिएगा और आप मुझे थैंक यू ज़रूर बोलने आएंगे, I am sure about it. जिससे कि आप क्या होगा कि आप मिस नहीं करेंगे चीज़ों को, वरना सबसे बुरा तब लगता है जब इंसान सारी चीज़ें कर रखता है और लास्ट मंथ पे उसने वापस से रिवाइज़ नहीं किया। बताओ RTP को भी रिवाइज़ करने के लिए टाइम चाहिए, तो RTP एक बार कर लिया, उसको कहीं लिखा नहीं हुआ है, स्टुपिडिटी है, तो RTP वाला क्वेश्चन आया भूल गए। याद है कि एक सिर्फ एक महीने पहले किया था बट याद नहीं है कि इसमें क्या गलती की थी। तो तुम रिविजन के लिए, लास्ट रिविजन के लिए एक रिविजन जर्नल तैयार कर रहे हो। All the best, bye bye, take care. Comment section में बताइए कि क्या आपको अच्छा लगा और प्लीज़ बताइएगा कि आपके क्या डाउट्स हैं। बाय।